पहला सवाल है बच्चों, छः हज़ार रुपया पर छः परसेंट वार्षिक दर से आठ माह का साधारण ब्याज कितना होगा? तो बच्चों यहाँ पे साधारण ब्याज निकालेंगे। कैसे निकालेंगे? सूत्र लगा देते हैं यहाँ पे। साधारण ब्याज बराबर क्या होता है? मूलधन गुणते दर गुणते समय बटा क्या होता है बच्चों? सौ होता है। मूलधन कितना दिया है बच्चों यहाँ पे? छः हज़ार। दर कितना दिया है? छः परसेंट। समय कितना दिया है बच्चों यहाँ पे? आठ महीना दिया है। तो इस महीने को बदलेंगे किसमें? साल में बदल लेंगे। साल में बदलने के लिए बारह से क्या कर देंगे? भाग कर देंगे। तो आठ बटा बारह, तो चार दूनी आठ, चार तिहाई बारह। समय कितना आया बच्चों? दो बटा तीन वर्ष आ गया। तो यहाँ पे समय की जगह रखेंगे दो बटा तीन लिखेंगे और बटा में क्या है बच्चों? सौ है, सौ लिख देंगे यहाँ पे। तो दो जीरो जो है, दो जीरो इससे कैंसिल हो जाएगा और तीन एक का तीन, तीन दूनी छः। ऊपर कितना बचा बच्चों? यहाँ पे बचा साठ और गुड़ते यहाँ बचा दो दूनी चार बचा। साठ में चार का गुणा कर देंगे, छः चौके चौबीस, दो सौ चालीस रुपया ये इसका क्या हो जाएगा? साधारण ब्याज हो जाएगा। पहला वाला इसका उत्तर मैच कर रहा है। दूसरा सवाल है बच्चों, दो हज़ार पाँच सौ रुपये का पाँच परसेंट वार्षिक दर से दो सौ उन्नीस दिन का साधारण ब्याज कितना होगा? यहाँ पे बच्चों देखिएगा समय कितने में दिया है, समय दिया है दिन में, तो इसको बदलेंगे सबसे पहले वर्ष में। तो दिन को वर्ष में बदलने के लिए तीन सौ पैंसठ से भाग देंगे। तो यहाँ पे समय कितना हो जाएगा बच्चों? दो सौ उन्नीस बटा तीन सौ पैंसठ हो जाएगा। अब यहाँ साधारण ब्याज निकालने के लिए सूत्र लगाएंगे बच्चों, मूलधन गुणते दर गुणते समय बटा कितना? सौ। मूलधन कितना दिया है बच्चों? दो हज़ार पाँच सौ और दर कितना दिया है? पाँच परसेंट। समय कितना है? दो सौ उन्नीस बटा कितना दिया है? तीन सौ पैंसठ। बटा लिखेंगे कितना? सौ लिखेंगे। अब यहाँ पे बच्चों दो जीरो जो है इससे कैंसिल हो जाएगा। अब पाँच से इसको कैंसिल कर देंगे, पाँच सत्ते पैंतीस, पाँच तिया पंद्रह। अब बच्चों इसको तिहत्तर से इसको कैंसिल कर देते हैं, कितनी बार जाएगा? तिहत्तर एक का तिहत्तर, तिहत्तर तिहैया दो सौ उन्नीस हो जाएगा। ऊपर कितना बचेगा? पच्चीस गुणते तीन बचेगा। तो पच्चीस तिया कितना हो जाएगा? पचहत्तर रुपया। तो इसका साधारण ब्याज कितना होगा? पचहत्तर रुपया। इसका सही उत्तर हो जाएगा। दूसरा वाला इसका उत्तर मैच कर रहा है। सवाल नंबर तीसरा देखते हैं बच्चों, एक व्यक्ति ने आठ हज़ार पाँच सौ रुपया साधारण ब्याज पर नौ परसेंट वार्षिक दर से उधार लिया। दो सही एक बटा दो वर्ष का साधारण ब्याज बताइए। तो साधारण ब्याज निकालने के लिए बच्चों वही सूत्र लगाएंगे, मूलधन गुणते दर गुणते समय बटा कितना? सौ। मूलधन कितना दिया है बच्चों यहाँ पे? आठ हज़ार पाँच सौ रुपया मूलधन है। दर कितना दिया है यहाँ पे? नौ परसेंट। और समय कितना दिया है? दो दूनी चार और एक पाँच, पाँच बटा दो ये समय दिया है। बटा क्या करेंगे? सौ लिखेंगे। दो जीरो बच्चों जो है इससे कैंसिल हो जाएगा। ऊपर कितना बचेगा यहाँ पे? पचासी बचेगा, नौ बचेगा और पाँच गुणा करेंगे। पचासी में बच्चों पहले नौ गुणा कर देते हैं, नौ पचे पैंतालीस का पाँच हासिल लगा कितना चार, नौ और बहत्तर और चार कितना हो जाएगा छिहत्तर, और गुड़ते कितना पाँच बटे कितना दो हो जाएगा। फिर बच्चों पाँच गुणा इसमें करेंगे, पचहम पच्चीस का पाँच हासिल लगा कितना दो, पाँच छः तीस दो बत्तीस हासिल लगा तीन, पाँच सते पैंतीस और तीन कितना हो जाएगा अड़तीस, बटा कितना हो जाएगा बच्चों दो, दो से बच्चों इसको कैंसिल कर देंगे तो कितनी बार जाएगा दो एक का दो और दो नौ अठारह, फिर यहाँ बचेगा दो एक का दो, दो दूनी चार दशमलव दो पंचे दस। तो इसका साधारण ब्याज कितना होगा बच्चों एक हज़ार नौ सौ बारह दशमलव पाँच रुपया, ये इसका साधारण ब्याज हो जाएगा। पहला वाला इसका उत्तर मैच कर रहा है। सवाल नंबर चौथा है बच्चों, एक हज़ार दो सौ पचास रुपये का दस परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से दो वर्ष का साधारण ब्याज कितना होगा। साधारण ब्याज निकालने के लिए बच्चों मूलधन गुणते दर गुणते समय बटा सौ, ये सूत्र लगाएंगे। मूलधन कितना दिया है एक हज़ार दो सौ पचास, दर कितना दिया है बच्चों दस परसेंट, समय कितना है दो वर्ष, बटा क्या करेंगे सौ। तो एक जीरो इससे कैंसिल हो गया, एक जीरो इससे कैंसिल हो गया, ऊपर क्या बचा बच्चों एक सौ पच्चीस गुणते दो बचा, तो दो पंचे दस, दो दूनी चार और एक पाँच, दो एक का दो, तो साधारण ब्याज कितना होगा बच्चों दो सौ पचास रुपया, इसका सही उत्तर हो जाएगा। पहला वाला इसका उत्तर मैच कर रहा है। सवाल नंबर पांचवा है बच्चों, पचास रुपए का छः महीनों में प्रत्येक महीने के लिए, अब यहाँ पे बच्चों जो ब्याज की दर है वो महीना ले रहा है, यहाँ पे दर जो है वार्षिक न होकर महीने में दर जो है ले रहा है, तो दस परसेंट की दर से साधारण ब्याज कितना होगा। तो साधारण ब्याज निकालने के लिए बच्चों सूत्र लगाएंगे, मूलधन गुणते दर गुणते समय बटा कितना सौ। मूलधन कितना दिया है पचास रुपया, दर कितना है दस परसेंट, समय कितना दिया है बच्चों छः महीना। अब यहाँ पे बच्चों इसको साल में नहीं बदलेंगे क्योंकि इसमें जो ब्याज लिया जा रहा है वो महीने पे लिया जा रहा है, तो यहाँ पे छः महीने की जगह पे छः महीना ही लिखेंगे, बटा कितना सौ। तो एक जीरो इससे कैंसिल हो जाएगा, एक जीरो इससे कैंसिल हो जाएगा, पाँच एक का पाँच, पाँच छः तीस रुपया, तो तीस रुपया जो है इसका ब्याज हो जाएगा। तो चौथा वाला इसका उत्तर जो है सही हो जाएगा। सवाल नंबर छठवां है बच्चों, एक लकड़ी के टुकड़े की लंबाई तीन बटा सात मीटर है, इसमें से दो बटा पाँच मीटर लंबाई का टुकड़ा काट लिया जाता है, तो शेष लकड़ी की लंबाई बताइए। जो यहाँ पे पूरी लंबाई कितनी है लकड़ी की, तीन बटा सात मीटर जो है लकड़ी की पूरी लंबाई है, इसमें दो बटा पाँच मीटर जो है काट लिया जाता है, इसका मतलब निकाल दिया जाता है। तो निकालने के लिए क्या करेंगे, यहाँ पे माइनस का चिन्ह लगा देंगे। अब इसी को बच्चों हल कर लेंगे, सात और पाँच का लसा हो जाएगा, सात पच्चे पैंतीस हो जाएगा, और पाँच तिया पंद्रह, सात दूनी कितना हो जाएगा चौदह, पंद्रह में से चौदह घटाएंगे बच्चों कितना आएगा एक, तो एक बटा पैंतीस भाग जो है ये जो है शेष लकड़ी की लंबाई होगी, एक बटा पैंतीस भाग इसका सही उत्तर हो जाएगा।
सवाल नंबर सातवां है बच्चों, यशपाल ने अपने घर से ऑफिस पहुंचने के लिए चार सही एक बटा चार किलोमीटर दूरी ऑटो से तथा तीन बटा चार किलोमीटर की दूरी पैदल तय की। उसका ऑफिस घर से कितनी दूरी पर है? हम मान लेते हैं बच्चों यहाँ पे जो है यशपाल का क्या है, घर है। यशपाल का यहाँ पे घर है और यहाँ इसका क्या है, ऑफिस है। जब ये घर से ऑफिस के लिए निकलता है बच्चों तो पहले क्या करता है, दूरी, पहले जो है वो ऑटो से कितना दूरी तय करता है, चार सही एक बटा चार किलोमीटर जो है ऑटो से जाता है। हम मान लेते हैं यहाँ से लेकर यहाँ तक ऑटो से गया, चार सही एक बटा चार किलोमीटर गया। अब यहाँ से और यहाँ तक किससे गया बच्चों, वो पैदल गया। और कितना पैदल गया, तीन बटा चार किलोमीटर जो है वो पैदल गया। पूछ रहा है कि ऑफिस से घर के बीच की दूरी कितनी होगी, तो दोनों को क्या करेंगे बच्चों, जोड़ देंगे। तो चार चौक सोलह और एक सत्रह, सत्रह बटा चार में तीन बटा चार जोड़ देंगे तो सत्रह तीन कितना हो जाएगा, बीस, बीस बटा कितना चार, चार एक का चार, चार पंचे बीस। तो ऑफिस से घर की दूरी कितनी है बच्चों, पाँच किलोमीटर। तो पाँच किलोमीटर इसका सही उत्तर हो जाएगा। सवाल नंबर आठवां है बच्चों, पूजा एक गिलास पानी में से दो बटा तीन भाग पानी पी जाती है, बताइए गिलास में से कितना पानी शेष रह जाता है। तो बच्चों गिलास जो है पूरी भरी हुई थी जिसमें से दो बटा तीन भाग जो है पानी पी जाती है, तो कितना भाग बचेगा, क्या करेंगे, एक में से दो बटा तीन भाग घटा देंगे। तो तीन एक का तीन माइनस दो बटा कितना तीन, तीन में से दो जाए कितना आएगा बच्चों एक, एक बटा तीन भाग जो है शेष रह जाता है। तो ये इसका सही उत्तर हो जाएगा। सवाल नंबर नौवां है बच्चों, इस बोर्ड मास वाले सवाल को हल करना है, बताना है कितना उत्तर आएगा। सबसे पहले क्या करेंगे, इस का वाली प्रक्रिया को हल करेंगे। तो यहाँ पर लिखेंगे एक बटा दो भाग का चिन्ह करेंगे और का माने होता है बच्चों गुणा, तो एक एक का एक और दो दूनी कितना हो जाएगा चार बटे, ऐसे यहाँ भी करेंगे, पहले इसको हल करेंगे, एक एक का एक हो जाएगा और दो दूनी कितना हो जाएगा चार भागे एक बटा दो। अब एक बटा दो भाग के जो है गुणा का चिन्ह लगाएंगे और इसको पलट देंगे तो चार बटा एक हो जाएगा। ऐसे बच्चों हर को हल करेंगे, एक बटा चार गुणा लगाएंगे, करेंगे, पलट देंगे, दो बटा एक हो जाएगा। तो यहाँ बचेगा दो एक का दो, दो दूनी चार, ऊपर बचा दो बटा एक बचा, नीचे दो एक का दो, दो दूनी चार, नीचे बचा एक बटा दो। अब इसको बच्चों हल करेंगे, दो बटा एक गुणा ये जाएगा ऊपर गुणा हो जाएगा दो बटा एक, दो दूनी चार, चार बटा एक का मतलब होता है बच्चों चार, चार जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। सवाल नंबर दसवां है बच्चों, निम्नलिखित में से कौन सी संख्या महत्तम संख्या है। महत्तम संख्या का मतलब होता है बच्चों इन चारों में से कौन सी संख्या सबसे बड़ी है, वही बताना है। तो बच्चों सबसे पहले क्या करते हैं, इन चारों को हल कर लेते हैं, देखते हैं किसका मान इसमें बड़ा आता है। तो सबसे पहले इसको हल कर लेते हैं, तो यहाँ पर हो जाएगा दो प्लस दो कितना हो गया, चार हो गया, और चार का स्क्वायर करेंगे बच्चों कितना आएगा, चार का स्क्वायर करेंगे सोलह आ जाएगा, और सोलह का स्क्वायर कर देंगे बच्चों कितना आएगा, सोलह में सोलह गुणा कर देंगे तो कितना जाएगा, दो सौ छप्पन आ जाएगा। अब इसको हल करते हैं, दो प्लस दो प्लस दो, दो दो चार दो छः, छः का बच्चों स्क्वायर करेंगे कितना आ जाएगा, छत्तीस आ जाएगा। अब यहाँ पर क्या है, चार का स्क्वायर है तो चार का स्क्वायर कितना होगा बच्चों, सोलह हो जाएगा। अब इसको हल करते हैं, दो दूनी चार, चार दूनी आठ, यहाँ पर हो जाएगा आठ का स्क्वायर, तो आठ का स्क्वायर कितना हो जाएगा, चौंसठ हो जाएगा। तो इन चारों में से सबसे बड़ी संख्या कौन सी है बच्चों, दो सौ छप्पन जो है बड़ी है, तो इसमें से पहली वाली संख्या जो है ये जो है महत्तम संख्या है, पहला वाला उत्तर इसका सही हो जाएगा। नंबर ग्यारहवां बच्चों, इस सवाल को हल करना है, बताना है कितना उत्तर आएगा। सबसे पहले क्या करेंगे, छोटे कोष्टक को हल करेंगे, तो नौ और सात कितना हो जाएगा, सोलह हो जाएगा, भाग का चिन्ह चार गुणते पाँच। अब भाग की प्रक्रिया को हल करेंगे तो कितना हो जाएगा, चार चौका सोलह, चार बचेगा और गुणते पाँच, चार पंचे बीस, बीस जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। सवाल नंबर बारहवां है बच्चों, तीन खरीदने पर एक मुफ्त दी जाती है, यहाँ दी गई छूट का परसेंटेज बताइए। यहाँ बच्चों सवाल ये कह रहा है कि आप कोई भी वस्तु तीन खरीदेंगे तो उसमें एक क्या करेगा, फ्री देगा, तो उसी का पूछ रहा है कितना परसेंटेज होगा। तो इसका परसेंटेज निकालने के लिए क्या करेंगे बच्चों, यहाँ पे तीन खरीद रहा है और तीन खरीदने पर एक मुफ्त दे रहा है, तो जितना मुफ्त देगा उसको ऊपर लिखेंगे और जितना खरीद रहा है उसको नीचे लिखेंगे और परसेंटेज बदलने के लिए सौ का गुणा कर देंगे, तो सौ एक का सौ बटा कितना, तीन हो जाएगा। तो उसको बच्चों हल करेंगे कितना आएगा, तैंतीस सही एक बटा तीन परसेंटेज का क्या दिया, छूट दिया, तो ये इसका सही उत्तर हो जाएगा। सवाल नंबर तेरह है बच्चों, पंद्रह मजदूर एक पानी की टंकी को बारह दिन में बनाकर पूरा कर लेते हैं, तो उसी टंकी को बीस मजदूर कितने दिनों में पूरा करेंगे। यहाँ पे बच्चों सूत्र लगेगा एम वन गुणते डी वन बराबर एम टू गुणते डी टू। एम वन का मान क्या दिया है बच्चों, पंद्रह दिया है, और गुणते डी वन का मान कितना दिया है, बारह, और एम टू का मान कितना दिया है, बीस दिया है, और डी टू यहाँ पे पूछ रहा है। तो इसी को सॉल्व करेंगे बच्चों, चार पंचे बीस हो जाएगा और चार तिया बारह हो जाएगा, पाँच एक का पाँच, पाँच तिया पंद्रह हो जाएगा। अब बच्चों तीन में तीन का गुणा कर देंगे कितना हो जाएगा, तीन त्रिक का नौ, नौ बराबर यहाँ मिलेगा कितना, डी टू मिलेगा। तो बीस मजदूर नौ दिन में उस काम को पूरा कर लेंगे, तो ये इसका जो है सही उत्तर हो जाएगा। अगला सवाल है बच्चों, एक व्यक्ति 600 मीटर लंबी पुल को पाँच मिनट में जो है पूरा पार कर लेती है, तो व्यक्ति की गति बताइए। तो बच्चों गति बराबर क्या होता है, गति को जो है चाल भी कहा जाता है, तो चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटा समय होता है।
अब यहाँ पे बच्चों दूरी कितना दिया है, 600 मीटर दिया है। समय यहाँ पे मिनट में है, इसको बदल देंगे सेकंड में, तो पाँच मिनट में कितना सेकंड होगा, पाँच में साठ का गुणा कर देंगे तो तीन सौ सेकंड हो जाएगा। अब इसी को सॉल्व करेंगे, डबल जीरो कट जाएगा, छः बटा तीन, तीन एक का तीन, तीन दूनी छः, दो मीटर प्रति सेकंड, ये ये इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला सवाल है बच्चों, लंबाई बराबर 12 सेंटीमीटर, चौड़ाई बराबर 10 सेंटीमीटर, ऊंचाई बराबर 8 सेंटीमीटर वाले एक घनाभ का आयतन बताइए। तो बच्चों घनाभ का आयतन निकालने के लिए क्या सूत्र होता है, लंबाई गुणते चौड़ाई गुणते ऊंचाई। लंबाई कितना दिया है बारह, चौड़ाई दस, ऊंचाई आठ दिया है, तो बारह दहमा एक सौ बीस हो जाएगा और गुणते आठ, बारह अट्ठे कितना हो जाएगा छियानवे, एक जीरो बढ़ा देंगे तो घनाभ का आयतन कितना होगा नौ सौ साठ घन सेंटीमीटर हो जाएगा। तो ये इसका जो है सही उत्तर हो जाएगा। अगला सवाल है बच्चों, एक खिलौना दो सौ रुपये में खरीद कर पच्चीस परसेंट लाभ पर बेचा गया, खिलौने का विक्रय मूल्य बताइए। तो बच्चों जो खरीदा जाता है उसको क्या कहते हैं, सीपी कहते हैं। तो सीपी का मान दो सौ रुपया दिया है, हमसे पूछ रहा है विक्रय मूल्य, विक्रय मूल्य को क्या कहते हैं, एसपी कहते हैं। तो एसपी बराबर यहाँ सूत्र लग जाएगा बच्चों सौ प्लस लाभ परसेंट बटा कितना, सौ गुणते सीपी। अब यहाँ पे एसपी पूछ रहा है बच्चों, तो सौ प्लस लाभ परसेंट कितने का हो रहा है, पच्चीस परसेंट का, तो पच्चीस इसमें जोड़ देंगे और बटा सौ गुणते सीपी कितना दिया है, दो सौ रुपया दिया है, सौ एक का सौ, सौ दूना दो सौ हो जाएगा। यहाँ बचेगा सौ और पच्चीस कितना हो जाएगा एक सौ पच्चीस और गुणते दो, गुणा करेंगे बच्चों, दो पंचे दस, दो दूनी चार और एक पाँच और दो एक का दो, तो खिलौने का विक्रय मूल्य कितना होगा दो सौ पचास रुपया, इसका सही उत्तर हो जाएगा। सवाल है बच्चों, यदि किसी संख्या का चालीस परसेंट का सोलह परसेंट आठ है तो वह संख्या बताइए। तो हम मान लेते हैं बच्चों वह संख्या क्या है, यक्स है। यक्स का चालीस परसेंट का सोलह परसेंट कितना दिया है, आठ है, यहाँ लगा देंगे बराबर का चिन्ह। अब इसी को सॉल्व करेंगे बच्चों, यक्स का माने गुणा चालीस परसेंट का माना होता है चालीस बटा सौ, का माने गुणा सोलह परसेंट का मतलब सोलह बटा सौ बराबर कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा। तो एक जीरो इससे कैंसिल हो जाएगा बच्चों, तो यक्स का मान निकालेंगे तो आठ गुणते ये जो नीचे है सब चले जाएंगे ऊपर, दस गुणते सौ और बटा जो ऊपर है बच्चों उसको वो कहाँ आएंगे, नीचे आएंगे, चार गुणते सोलह, तो चार एक का चार, चार दूनी आठ हो गया और दो एक का दो, दो अठे सोलह हो गया। यक्स बराबर कितना बचा, दस गुणते सौ बटा कितना आठ, दो चौका आठ हो जाएगा और दो पंचे दस हो जाएगा। तो यहाँ बचा पाँच गुणते सौ बटा कितना चार, दो से काट देते हैं, दो दूनी चार हो जाएगा और दो से काटेंगे बच्चों इसकी कितनी बार जाएगा, पचास बार जाएगा। तो पचास में पाँच गुणा कर देंगे तो दो सौ पचास और बटे कितना दो, तो इसको कैंसिल करेंगे कितना आएगा दो एक का दो, दो दूनी चार, दो पंचे दस। यक्स का मान कितना आएगा बच्चों? एक सौ पच्चीस। एक सौ पच्चीस जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला सवाल है बच्चों, यदि पच्चीस बटा दो का यक्स परसेंट एक सौ पचास है तो यक्स का मान बताइए। क्या करेंगे बच्चों? सबसे पहले लिखेंगे पच्चीस बटा दो का मान गुणा यक्स परसेंट का मतलब होता है यक्स बटा सौ बराबर एक सौ पचास। तो पच्चीस का पच्चीस, पच्चीस चौका सौ हो जाएगा। यक्स का मान निकालेंगे बच्चों एक सौ पचास, ये दोनों नीचे हैं, जाएंगे ऊपर गुणा हो जाएगा, गुड़ते दो गुड़ते कितना चार हो जाएगा। तो यक्स बराबर एक सौ पचास गुड़ते चार दूनी आठ, तो पंद्रह अट्ठे कितना हो जाएगा एक सौ बीस। यहाँ पे एक जीरो बचा, इसमें लगा देंगे एक जीरो, तो यक्स का मान कितना आएगा बच्चों? एक हज़ार दो सौ। एक हज़ार दो सौ इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला सवाल है बच्चों, एक हज़ार भागे सौ भागे दस का मान बताइए। जब बच्चों जिस सवाल में जो है सब में भाग का चिन्ह लगा हो तो ऐसे सवालों को हल करने का एक सबसे सरल तरीका है। पहली वाली संख्या को आप क्या करेंगे, अंश में उतार लेंगे, बाकी जो संख्या बची है बच्चों उसको क्या करेंगे, हर में उतार के क्या करेंगे, गुणा कर देंगे। अब इसी को सॉल्व कर लेंगे, एक जीरो इससे कैंसिल हो गया, एक जीरो इससे, एक जीरो इससे, तो बचेगा कितना, एक बटा एक का मतलब एक, तो इसका सही उत्तर कितना हो जाएगा, एक जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला सवाल है बच्चों, कितने एक बटा छः मिलकर इकतालीस सही दो बटा तीन के बराबर होते हैं? कैसे लगाएंगे बच्चों? ऐसे सवाल जो है एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। तो इसमें पूछ रहा है कि इसमें जो है कितना एक बटा छः है, तो क्या करेंगे यहाँ पे इकतालीस सही दो बटा तीन में एक बटा छः से क्या कर देंगे बच्चों, भाग कर देंगे, जो उत्तर आएगा वही सही उत्तर हो जाएगा। तो इसको पहले भिन्न बदलते हैं, तो तीन एक का तीन हो जाएगा और तीन चौक बारह हो जाएगा। यहाँ पे एक सौ तेईस में बच्चों दो जोड़ देंगे कितना हो जाएगा, एक सौ पच्चीस। तो एक सौ पच्चीस बटा तीन भागे एक बटा छः। अब इसी को सॉल्व करेंगे तो एक सौ पच्चीस बटा तीन भाग के जो गुणा लगाएंगे, इसको पलट देंगे, छः बटा एक हो जाएगा। तीन एक का तीन, तीन दूनी छः, एक सौ पच्चीस गुणते कितना दो हो जाएगा, गुणा करेंगे दो पंचे दस, दो दूनी चार और पाँच, दो एक का दो। तो बच्चों इकतालीस सहित दो बटा तीन में कितने एक बटा छः हैं, दो सौ पचास जो है एक बटा छः हैं, तो ये इसका सही उत्तर हो जाएगा। तो बच्चों आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।